वाराणसी के कैंट रेलवे स्टेशन पर सावन माह में कांवरियों को दो महीने तक शुद्ध, सात्विक और प्योर वेजिटेरियन भोजन उपलब्ध कराया जाएगा। इसके साथ साथ उन्हें ऐसा भोजन उपलब्ध कराया जाएगा जिसमें लहसुन और प्याज भी न हो। इसकी व्यवस्थाएँ हो चुकी हैं और ये सुचारू रूप से प्रारंभ भी हो चुका है। और कौन-कौन सी व्यवस्थाएँ कांवरियों को मिलेगी, इन सब विषयों पर बातचीत के लिए हमारे साथ वाराणसी कैंट रेलवे स्टेशन के डायरेक्टर गौरव दीक्षित सर हैं। हम इनसे बात करते हैं और जानते हैं। सर, कौन-कौन सी व्यवस्थाएँ कांवरियों को उपलब्ध हो रही हैं आपके स्टेशन पे?
देखिए, श्रावण मास में कांवरियों का आवागमन हमारे स्टेशन पर काफ़ी बढ़ जाता है, तो उनको कोई असुविधा ना हो इसका हम विशेष ध्यान रख रहे हैं। क्राउड मैनेजमेंट के लिए हमारा जो सीसीटीवी कंट्रोल रूम है उसमें हमारे सभी विभाग के अधिकारी और सुपरवाइजर्स लगातार 24 घंटे ड्यूटी कर रहे हैं, जिससे कि स्टेशन पर किसी भी इमरजेंसी में किसी भी तरह की असुविधा में पैसेंजर्स को तुरंत ही सुविधा प्रदान की जा सके। इससे अतिरिक्त जैसा आपने बताया कि खाने के संबंध में हम लोगों ने बिना लहसुन प्याज के खाने की व्यवस्था भी की है स्टेशन पर। इसके अलावा पेयजल, मेडिकल, एंबुलेंस इत्यादि की व्यवस्थाएँ भी की जा रही हैं ताकि किसी भी तरह की परिस्थिति में कांवड़ियों को कोई भी दिक्कत से बचाया जा सके।
अच्छा सर, अक्सर ये देखा जाता है कि स्टेशनों पर नॉनवेज भी आ, मिलता है आ, आम दिनों में, तो क्या नॉनवेज पर भी किसी तरह की रोक लगाई गई है?
वाराणसी कैंट स्टेशन पर कोई नॉनवेज का आ, कोई दुकान नहीं है। हमारी सभी कैटरिंग स्टॉल पर शुद्ध पेयजल, शुद्ध वेजिटेरियन खाना ही मिलता है।
अच्छा सर, ये कितने दिनों तक चलेगा और कब से ये शुरू हुआ है?
देखिए, श्रावण मास पूरे श्रावण मास में चलेगा, चार जुलाई से लेकर इकतीस अगस्त तक। और हमारे स्टेशन पर वैसे भी नॉनवेज खाना वैसे भी नहीं मिलता है, प्योर प्योरली वेजिटेरियन खाना ही यहाँ पर उपलब्ध है।
बहुत बहुत धन्यवाद सर। तो हमारे साथ कैंट रेलवे स्टेशन के डायरेक्टर गौरव दीक्षित सर थे, जिन्होंने बताया कि दो महीने तक कांवरियों को शुद्ध, पौष्टिक और बिना लहसुन प्याज का भोजन उपलब्ध कराया जाएगा। इसके साथ साथ एक कंट्रोल रूम भी बनाया गया है जिससे कांवरियों को हर सुविधाएं उपलब्ध कराई जाएंगी और इसके साथ साथ एक एक चीज़ों पर देखरेख भी की जाएगी। वाराणसी से राहुल पांडे, भारत एक्सप्रेस के लिए।